आज की इस कक्षा में हम प्रश्नावली पाँच दशमलव दो के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। पहला प्रश्न है, घातांक के नियमों का प्रयोग कर हल कीजिए और उत्तर को घातांकीय रूप में लिखिए। हमें घातांक के नियमों का प्रयोग करना है इस प्रश्न में और इस प्रश्न में हमें छह प्रश्न दिए हुए हैं। सबसे पहले हम घातांक के नियमों को देखते हैं। तो ये छह नियम हमने यहाँ लिख के रखा है। पहला है a to the power m into a to the power n is equal to a to the power m plus n। अर्थात जब ये आधार एक है, देखिए यहाँ a है, यहाँ भी a है, आधार एक है और इनका जब गुना हो रहा है तो ऐसी स्थिति में इनका घातांक जुड़ जाता है। दूसरा है आ, ये आ, एक ही आधार वाले घातांकीय रूप का भाग है। तो यहाँ देख रहे हैं कि ऐसी स्थिति में क्या होता है, घात घट जाता है, है ना। ये भाग था तो यहाँ घात घट गया, m घट माइनस एन हो गया। अब यहाँ है घात का घात, एक ही घात का घात, तो ऐसी स्थिति में ये घात जो है ये गुना हो जाता है। तो यहाँ a का घात m इंटू एन या m n कह सकते हैं इसे। ये चौथा हमारा गुण नियम है, ये है यहाँ आधार अलग है लेकिन घात एक ही है। ये जो गुना हो रहा है a to the power m into b to the power m, तो यहाँ हम देख रहे हैं कि आधार अलग है लेकिन घात एक ही है। ऐसी स्थिति में ये हो जाता है a इंटू बी का होल m। अब ठीक आ, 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 ये पांचवा वाला है, यहां भी क्या है कि आ, आधार है अलग अलग लेकिन घात एक ही है, ये भाग है। तो यहां इस तरह से हो जाता है a to the power m by b to the power m, ये भाग था। तो ऐसी स्थिति में a बटे b पूरे का घात m। और किसी भी आधार का अगर घात शून्य होता है तो उसका मान एक होता है। तो चलिए इसका मैं प्रश्न नंबर एक देखता हूं। ये है Two to the power three यानी दो का घात तीन गुना दो का घात चार गुना दो का घात आठ। तो इसे हम देखेंगे कि ये हमारे जो छह नियम है इसमें से किसके अनुसार ये है, ये किसके अनुसार हल होगा। तो ये निश्चित रूप से पहले वाले के अनुसार है। तो यहाँ क्या होगा कि घात जुड़ जाएँगे, तो ये हो जाएगा दो का घात तीन जोड़ चार जोड़ जोड़ आठ। तो यहाँ ये घात हम जोड़ते हैं, तीन और चार सात और आठ पंद्रह, तो यहाँ हो गया दो का घात पंद्रह। अब हम तो ये अब हम बाकी का हिंट दे रहे हैं कि आपको किस नियम से ये बनेगा। तो पहला वाला तो हम लोग देखिए कि ये पहले वाले नियम से ये हल हुआ, दूसरा वाला ये दूसरे नियम से हल होगा, इसमें दूसरा वाला नियम आप लगाएँगे। ये तीसरा है, इसमें फिर पुनः पहला वाला नियम लगेगा। ये आ, ये चौथा है, यहाँ दो नियम लग रहा है, पहला घात का घात जो तीसरा नियम है, तीसरा नियम है, और फिर पहला, तीसरा और पहला, है ना। पहले ये तीसरा का नियम लगेगा, तीसरा नियम, और फिर पहला नियम लगेगा। पांचवा नंबर फिर से पहला नियम, इस नियम के अनुसार आप इसे हल करेंगे। छठा नंबर, यहां फिर दो नियम लग रहा है, यहां पर ये लगेगा, यहां पर ये आपका लगेगा ये दूसरा नियम, ये दूसरा नियम, दूसरा, और फिर पुनः पहला नियम लगेगा। तो ये बाकी प्रश्नों को मैंने हिंट दे दिया, इसके अनुसार आप हल करेंगे।
प्रश्न संख्या दो, घातांक के नियमों का प्रयोग करते हुए हल कीजिए और उत्तर को घातांकीय रूप में लिखिए। ये जो प्रश्न दिए हुए हैं इन्हें हम घातांकीय रूप में आ, हमें लिखना है। तो इसका मैं आ, दूसरा नंबर प्रश्न ले रहा हूं। ये है 625 भाग पांच का घात चार। तो 625 का सबसे पहले हम अभाज्य गुणनखंड करके इसे घातांकीय रूप में लिख, लिखेंगे। तो आइए 625 का अभाज्य गुणनखंड करते हैं। चूंकि ये इकाई में पांच है तो दो से तो इसमें भाग लगेगा नहीं। अब तीन से लगेगा या नहीं लगेगा, इसके अंकों को जोड़ के देखते हैं। छह दो आठ और पांच तेरह, तीन से नहीं लगेगा तो फिर चार से भी नहीं लगेगा क्योंकि दो से नहीं लगा। अब पांच से आ, तो पांच के लिए क्या शर्त है, पांच से की विभाज्यता के लिए इकाई में पांच या शून्य होना चाहिए। तो यहाँ इकाई में पांच है इसलिए पांच से लग जाएगा। तो ये हो जाएगा 125, पुनः इसे देंगे तो ये फिर पांच से पच्चीस और पुनः ये पांच पचे पच्चीस।
तो 625 को हम इसके अभाज्य गुणनखंड लिखते हैं, पांच गुना पांच गुना पांच गुना पांच और ये भाग पांच का घात चार। तो ये पांच चार बार गुना हो रहा है, अतः यहाँ हम इसे लिख सकते हैं घातांकीय रूप में पांच का घात चार और भाग पांच का घात चार। तो अब ये हम देख रहे हैं दूसरे नियम के अनुसार, तो घात घटेंगे क्योंकि आधार एक ही है, तो पांच का घात चार घटाओ चार, तो ये आ जाएगा पांच का घात शून्य। तो ये हमारा घातांकीय रूप में आ गया। इसी तरह से अन्य प्रश्नों को भी आ, हम हल करेंगे। हम आ, इसका आ, इसका कुछ हिंट दे दे रहे हैं। तो आ, किस नियम के अनुसार इसे आप हल करेंगे? पहला जो हमारा प्रश्न है, देखिए ये तीसरे नंबर के अनुसार हल होगा। आ, दूसरा तो हमने हल कर दिया है। अब तीसरा, तीसरा में आ, दो आपका नियम लगेगा। एक तो पहला वाला नियम लगेगा और फिर जो लगेगा वो है कौन सा, आ, ये घात का घात, तीसरा नियम, पहला और तीसरा। अब चौथा नंबर में देखिए, यहां एक का घात छह बटा एक का घात तीन, तो ये भाग वाला कौन सा नियम है हमारा, दूसरा नियम। और इसके बाद फिर ये गुना वाला नियम आ जा रहा है ना, ये गुना, तो ये इस अब लगेगा यहाँ पहला वाला नियम, है ना। अब यहां देख रहे हैं पांचवा, तो पांचवा में हमारा आ, ये पहला वाला नियम लागू होगा, इसके अनुसार इसे हल करेंगे। ये छठा है, तो यहां हम देख रहे हैं चार का घात आठ गुना ए का घात आठ गुना बी का घात आठ बटा चार का घात पांच गुना ए का घात पांच गुना बी का घात दो। तो इसमें हमारा कौन सा लगेगा, ये दूसरा वाला नियम लगेगा। ये सबको अलग अलग कर लेंगे इस तरह से, चार चार का घात आठ बटा चार का घात पांच गुना ए का घात आठ बटा ए का घात पांच, इस तरह से करेंगे। तो यहाँ हमारा दूसरा नियम लगेगा। आप अपनी किताब से इन प्रश्नों को मिला लेंगे। यहाँ सातवां, ये सातवां हमारा कौन सा नियम लगेगा, पहला नियम लगेगा। और ये छठा, यहाँ हमारा दूसरा नियम लगेगा। और ये नौवां, पहले हम सत्ताईस को सत्ताईस का अभाज्य गुणनखंड करके इसे घातांकीय रूप में लिखेंगे, उसके बाद फिर इसमें पहला नियम हम लगाएंगे। ये दसवां, यहाँ फिर पहला नियम लगेगा। तो एक प्रश्न मैंने बना दिया, बाकी का हिंट मैंने दे दिया है। इस हिंट की सहायता से आप बाकी प्रश्नों को स्वयं हल करें।
प्रश्न संख्या तीन, घातांक के नियमों का प्रयोग कर हल कीजिए और उत्तर को घातांकीय रूप में लिखिए। तो इसका मैं पहला प्रश्न ले रहा हूं, तीसरा का पहला, और ये पहला है 625 गुना 27। सबसे पहले हम क्या करेंगे, 625 और 27 का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। तो सबसे पहले हम 625 का निकाल रहे हैं। आ, ये तीन से भाग इसमें नहीं लगेगा, दो से तो लगेगा नहीं, तीन से भी नहीं लगेगा, अब इसमें पांच से लगेगा। ये पहले भी आप निकाल चुके हैं। तो ये पाँच से ये 125 और ये फिर पाँच से देंगे तो पच्चीस और फिर पाँच से देंगे तो ये पांच बार में। अब सत्ताईस का भी निकालते हैं, तो ये तीन से जाएगा, दो से नहीं जाएगा, तीन से तीन नमा सत्ताईस और तीन से तीन तिहाई नौ। हम 625 को इसके अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखते हैं। तो ये होगा पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच, और इसके बाद सत्ताईस को लिखते हैं तीन गुना तीन गुना तीन। तो यहां हम देख रहे हैं कि पांच कितनी बार है, चार बार है, तो इसे घातांकीय रूप में हम इस तरह से लिखेंगे पांच का घात चार, और तीन तीन बार है इसलिए तीन का घात तीन। तो ये हमारा घातांकीय रूप में आ गया। ठीक इसी तरह से हम प्रश्न संख्या दो, तीन और चार का भी अभाज्य गुणनखंड निकालकर और इस तरह से हल करेंगे। प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित प्रत्येक को अभाज्य गुणनखंडों की घातों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। तो इसका मैं प्रश्न चार का तीसरा प्रश्न ले रहा हूं और तीसरा प्रश्न है पांच का घात सात गुना छह का घात दो बटा पांच का घात तीन गुना दो का घात दो गुना तीन, तीन अर्थात तीन का घात एक। तो यहां पर पांच का घात सात है, छह को हम आ, दो गुना तीन लिख सकते हैं, दो गुना तीन और इसका घात है दो। तो देखिए यहाँ छह का घात दो था और छह को हमने लिखा दो गुना तीन और इसके ऊपर फिर वैसे ही घात दो है। अब ये है हो गया पांच बटा में पांच का घात तीन और दो का घात दो गुना तीन।
ये है बराबर पांच का घात सात गुना, देखिए ये दोनों पर दो गुना तीन का घात दो है, तो हम ये नियम देखते हैं, नियम हमारा चौथा। तो चौथा नियम का ठीक यहाँ है ए गुना बी का घात m और इधर हो जाता है ए का घात m into B का घात m। ठीक इसी तरह से यहाँ पर हो जाएगा दो का घात दो और गुना तीन का घात दो बटा पांच का घात तीन गुना दो का घात दो गुना तीन, और यहां हो जाएगा। अब इसे हम अलग अलग इस तरह से लिख सकते हैं, पांच का घात सात बटा पांच का घात तीन गुना दो का घात दो बटा दो का घात दो गुना तीन का घात दो बटे तीन। अब हम लोग देख रहे हैं ये आ, दूसरे नियम के अनुसार, है? तो दूसरे नियम के अनुसार ये भाग है, ये बटा अर्थात भाग है, तो यहां पर क्या होगा, घात घट जाएगा। तो पांच का घात सात घटाओ तीन, दो का घात दो घटाओ दो और तीन का घात दो घटाओ एक। यहां तीन है, तीन अर्थात तीन का घात एक है, तो ये आ गया पांच का घात चार गुना दो का घात शून्य और गुना तीन का घात एक। तो ये हो गया पांच का घात चार और ये छठे नियम के अनुसार दो का घात शून्य है तो इसका मान हो गया एक और ये तीन का घात यानी तीन, तो ये हो गया पांच का घात चार गुना तीन। ठीक इसी तरह से अन्य प्रश्नों को भी हम हल करेंगे।